हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर सुनील शर्मा Narayana Health में सीनियर कंसल्टेंट कार्डियक सर्जन के रूप में कार्यरत हूँ। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको जिन पेशेंट्स के हम Heart Surgery करते हैं उनको किस किस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए, इस चीज़ों के बारे में मैं आपसे कुछ चीज़ें शेयर करना चाहता हूँ। जब भी कोई पेशेंट हमारे हॉस्पिटल में Heart Surgery के लिए आता है तो उसको from the start of admission हम कुछ चीज़ों के लिए एडवाइज़ करते हैं जिनका कि उसको ध्यान रखना पड़ता है। सबसे पहले तो जब पेशेंट की Heart Surgery हो जाती है तो उसके बाद उसको हम पेशेंट को सीधा लेटने के लिए कहते हैं, जिसके लिए वो हमसे ये क्वेश्चन पूछता है कि जी मुझे कब तक सीधा लेटना है। हमारा ये मानना है कि Heart Surgery के बाद क्योंकि हम चेस्ट के सामने से उसकी सर्जरी करते हैं तो उस बोन की हीलिंग के लिए उसको एटलीस्ट 21 डेज टू 30 डेज का पीरियड लगता है, तो इसलिए हम पेशेंट को करीब 15 से 20 दिन के लिए सीधा लेटने के लिए एडवाइज़ करते हैं। कुछ पेशेंट्स को डिस्कम्फर्ट होता है, वो कहते हैं कि सर हम करवट ले सकते हैं क्या, बट हम कहते हैं कि एटलीस्ट 10 से 15 दिन तक तो सीधा लेटना है, उसके बाद वो साइड में कुछ पिलोज़ लगा के हल्का करवट ले सकते हैं। इससे उनकी जो बोन की जो हीलिंग है वो अच्छी होती है और उनका घाव भी ठीक से भरता है। इसके बाद पेशेंट जो हमसे अक्सर पूछता है कि इसके बाद हमें मेडिसिन्स कौन-कौन सी लेनी है, तो उसके बारे में भी हम उनको प्रॉपर ट्रीटमेंट प्लान एडवाइज करके देते हैं, कौन सी दवाई कब लेनी है। और पर्टिकुलरली जिन पेशेंट्स का हम वाल्व चेंज करते हैं उनको हम कुछ मेडिसिन्स देते हैं जो ब्लड थिनिंग एजेंट्स होते हैं, जिसमें जिसको कि बहुत ज़रूरी होता है लेना, सो that कि उनका वाल्व ठीक चलता रहे। उसमें भी पेशेंट हमसे पूछता है जी मुझे किस किस चीज़ का आ, खाने में नहीं लेना है, उसके लिए हम उनको जो ग्रीन leafy वेजिटेबल्स होती हैं, जो हरे पत्तेदार सब्जियां होती हैं, उनका सेवन हम कम करने के लिए बोलते हैं। बट इसके साथ साथ हम उनको ये भी कहते हैं कि आपको घर की बनी हुई सब चीज़ें खानी है और अच्छी डाइट लेनी है, क्योंकि न्यूट्रिशन का भी इम्पोर्टेंट रोल होता है पेशेंट की रिकवरी में, सो that कि पेशेंट का जो वुंड हीलिंग है वो अच्छे से हील हो जाए। और उसको हम जब पेशेंट फर्स्ट फॉलोअप के लिए आता है, 7 दिन बाद जब हमें दिखाने के लिए आता है, तो उसको हम कुछ इन्वेस्टिगेशंस करा के और उसके स्टिच आउट करने के लिए भी एडवाइज करते हैं। और उसके बाद हम रूटीन केयर जो घर पे जो केयर करनी होती है उसके बारे में एडवाइज करते हैं। फॉर एग्जांपल स्टिच आउट करने के बाद वो आराम से नहा सकता है, अच्छा रेगुलर बाथ ले सकता है, जहाँ पे टाँके लगे हुए हैं उस एरिया को भी वो अच्छे से क्लीन करे, साबुन से उसको वॉश करे और उसका केयर करे। उसके बाद पेशेंट को हम बोलते हैं कि आपको घर पे करीब कुछ 4 से 5 सीढ़ियाँ वो चढ़ सकता है, 4 से 5 किलो वज़न भी उठा सकता है। और हाँ, इतना ज़रूर है कि ड्राइविंग के लिए हम उसको मना करते हैं कि एटलीस्ट 1 to 1.5 month he should avoid driving, because उसमें पेशेंट का जो मूवमेंट है उससे उसकी जो हीलिंग है उसमें प्रॉब्लम हो सकती है। और ये सब चीज़ों को ध्यान रखने के लिए हम उसको बोलते हैं और उसके अच्छी रिकवरी के लिए भी उसको जो भी चीज़ों के लिए हम एडवाइस कर सकते हैं वो हम करते हैं। Thank you.